हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का इस नए वीडियो में। और आज हम पढ़ने वाले हैं उदारवादी विचारधारा के बारे में। udarvad है क्या, इसकी विशेषताएं क्या-क्या हैं, इसकी परिभाषाएं क्या-क्या हैं, udarvad कितने प्रकार का है, इन सभी के बारे में हम डिटेल में इस वीडियो में चर्चा करेंगे। तो बने रहिएगा वीडियो के अंत तक। चलिए हम इस वीडियो को शुरू करते हैं और बात करते हैं सबसे पहले udarvad की। दोस्तों, udarvad एक ऐसी विचारधारा है जो ये मानता है कि व्यक्ति जो है ना वो एक तार्किक प्राणी है, यानी कि व्यक्ति में सोचने और समझने की शक्ति है। चूंकि व्यक्ति में सोचने और समझने की शक्ति है, इसीलिए व्यक्तियों के ऊपर, मानव के ऊपर किसी भी प्रकार का कोई प्रतिबंध नहीं होना चाहिए। तो udarvad जो है वो बेसिकली व्यक्ति की स्वतंत्रता के ऊपर अधिक बल देता है और यही जो स्वतंत्रता है, व्यक्ति की स्वतंत्रता है, यही उदारवादी विचारधारा का मुख्य आधार है और इसी के ऊपर जो है उदारवादी विचारधारा अपने ताना वाना बुनता है। चलिए हम इसको डिटेल में देखते हैं एक एक करके। और सबसे पहले बात करते हैं कि udarvad जो है इसकी शुरुआत कब होती है। तो दोस्तों अगर आप देखेंगे तो udarvad की जो शुरुआत है वो सोलहवीं सत्रहवीं शताब्दी के आसपास से मानी जाती है। udarvad को अंग्रेजी में liberalism कहते हैं, ये आप सभी जानते होंगे, जिसकी उत्पत्ति लैटिन भाषा के एक शब्द लीवर से हुई है और जिसका अर्थ होता है स्वतंत्र मानव वर्ग। यानी कि liberalism जो है ना, ये क्या कहता है कि मानव जो है उसको स्वतंत्र छोड़ देना चाहिए। udarvad की शुरुआत सोलहवीं और सत्रहवीं शताब्दी से मानी जाती है और ये udarvad जो है एक ऐसे समाज को गढ़ने पर बल देता है जिसमें व्यक्ति अपने हितों के और अपनी महत्वाकांक्षाओं को, यानी कि अपनी आवश्यकताओं को, अपनी जरूरतों को, अपने हित को जो है पूरा करने के लिए जो है उसको अच्छा एक अवसर मिल सके, ये ऐसे समाज को गढ़ने और या ऐसे समाज को बनाने पर बल देते हैं। यानी कि ये क्या कहना चाह रहा है, तो udarvad जो है एक ऐसे समाज का निर्माण करना चाहते हैं जहां पर व्यक्ति के ऊपर किसी प्रकार का प्रतिबंध ना हो, वहां पर व्यक्ति को अपने विकास के अवसर मिले, व्यक्ति जो है वो अपनी आकांक्षाओं को, अपने हित जो है उसको वो पूरा कर सके स्वतंत्र रूप से। तो ये udarvad की मुख्य विचारधारा है। udarvad मानव को एक विवेकशील प्राणी मानता है और व्यक्तिगत स्वतंत्रता पर अधिक बल देता है। तो udarvad अगर बेसिकली हम कहें तो udarvad है क्या, तो ये एक ऐसी विचारधारा है जो व्यक्तियों को की स्वतंत्रता पर ज़्यादा बल देता है। एक चीज़ और मैं इसमें ऐड कर देता हूँ, udarvad का जो जनक माना जाता है वो जॉन लॉक को माना जाता है। किसको? जॉन लॉक को। जॉन लॉक को udarvad की आत्मा भी कहा जाता है। जॉन लॉक को udarvad की आत्मा या उसका जनक क्यों कहा जाता है, इसके बारे में हम वीडियो के अंत में देखेंगे। इससे पहले हम देखते हैं कि udarvad की क्या-क्या परिभाषाएं अलग-अलग विचारकों ने दिए हैं। तो अगर हम बात करें udarvad के अर्थ की, तो udarvad का अर्थ है बाहरी प्रतिबंधों से व्यक्तियों की स्वतंत्रता, यानी कि व्यक्ति के ऊपर किसी भी प्रकार का बाहरी प्रतिबंध नहीं लगना चाहिए, यानी कि कोई भी संस्था या किसी भी अन्य व्यक्तियों द्वारा किसी भी व्यक्ति के ऊपर कोई भी दबाव या प्रतिबंध, रोक टोक नहीं होना चाहिए। तो udarvad का सिंपल सा अर्थ है बाहरी प्रतिबंधों से व्यक्ति की स्वतंत्रता और अपने विश्वास के अनुसार कार्य करने की आजादी, ये udarvad का अर्थ है।
सार्टोरी एक विचारक हैं, इनके अनुसार udarvad kya hai? तो udarvad व्यक्तिगत स्वतंत्रता, न्यायिक सुरक्षा और संवैधानिक राज्य का सिद्धांत तथा व्यवहार है। इनका क्या मानना है कि udarvad जो है व्यक्ति की स्वतंत्रता, उनकी सुरक्षा और संवैधानिक राज्य की संवैधानिक राज्य का सिद्धांत ही जो है वो क्या है, udarvad है। तो ये तो था udarvad की परिभाषा और एक जो विचारक है सार्टोरी, उनके अनुसार udarvad है क्या। अगर मैं देखें, अगर हम देखें तो udarvad की हालांकि अलग-अलग डेफिनेशंस जो हैं और भी विचारकों ने दिया है, तो आपको ये बुक्स में कहीं भी आसानी से मिल जाएगी, तो वो चीज़ें मैं आपको यहाँ पर स्किप करते हैं। आगे हम बात करते हैं udarvad के प्रकार की, जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी है, इसको समझना। तीन प्रकार के udarvad हैं। पहला कौन सा है? तो परंपरागत udarvad, जिसको हम शास्त्रीय udarvad या फिर नकारात्मक udarvad के नाम से भी जानते हैं। दूसरा जो udarvad है उसको हम आधुनिक udarvad या फिर सकारात्मक udarvad भी कहा जाता है। और तीसरा है उसको हम कहते हैं समकालीन udarvad. तो इन तीनों udarvad के प्रकारों को हम एक एक करके पढ़ेंगे और इनके बीच में अंतर जो है, क्या डिफरेंस है, इसको भी हम आसानी से समझेंगे। तो चलिए हम बात करते हैं सबसे पहले परंपरागत udarvad की, जिसको हम शास्त्रीय या फिर नकारात्मक udarvad के नाम से भी जानते हैं। तो परंपरागत udarvad की शुरुआत जो है वो सोलहवीं और सत्रहवीं शताब्दी से मानी जाती है। यानी कि सोलहवीं और सत्रहवीं शताब्दी में udarvad का जो स्वरूप उभर कर सामने आया उसे परंपरागत udarvad के नाम से जाना जाता है। परंपरागत udarvad की अगर हम बात करें दोस्तों तो इसके जो प्रमुख समर्थक माने जाते हैं John Locke, Adam Smith, Herbert Spencer और डेविड रिकार्डो जो हैं, इनको परंपरागत udarvad का एक तरीके से क्या कहा जाता है, विचारक कहा जाता है, जिन्होंने परंपरागत udarvad का समर्थन किया है। अब हम इसकी विशेषताओं को देख लेते हैं कि परंपरागत udarvad जो है उसकी क्या-क्या विशेषताएं हैं। हालांकि हम एक ही साथ में दोनों को कंपेयर करेंगे एक बार, परंपरागत udarvad और आधुनिक udarvad को भी, लेकिन सबसे पहले हम देख लेते हैं परंपरागत udarvad. इसकी शुरुआत दोस्तों कब हुई थी? तो इसकी शुरुआत जो मानी जाती है सोलहवीं से अठारहवीं शताब्दी के बीच में विकसित हुआ। John Locke, Adam Smith, David Ricardo इसके प्रमुख समर्थक माने जाते हैं। जो परंपरागत udarvad है वो क्या कहता है, राज्य को एक आवश्यक बुराई मानता है। इनका मानना है कि राज्य होना ही नहीं चाहिए। इसके बाद में हस्तक्षेपवादी राज्य में विश्वास करते हैं। इनका मानना है कि अगर राज्य होगा भी, ये कहते हैं कि राज्य जो है ना उसका काम केवल इतना होना चाहिए कि व्यक्तियों के की स्वतंत्रता का कोई हनन ना करे, बस इतना ख्याल रखना है, और कोई बाहरी आक्रमण व्यक्तियों के ऊपर या राज्य के ऊपर ना हो, इसकी सुरक्षा करना ही राज्य का काम होना चाहिए। तो ये राज्य का एकदम न्यूनतम हस्तक्षेप की बात करते हैं। इनका मानना है कि राज्य जो है ये ऐसा होना चाहिए जो व्यक्तियों की स्वतंत्रता में, व्यक्तियों के कामों में कोई भी हस्तक्षेप ना करे। <clears throat> आगे हम बात करते हैं, ये अधिकारों का समर्थन करते हैं। कौन से अधिकार? तो इन्होंने तीन प्रकार के प्राकृतिक अधिकारों की बात करी है। सबसे पहला जो प्राकृतिक अधिकार, जीवन का अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार और संपत्ति का अधिकार। और इनका मानना है कि ये जो अधिकार हैं ये प्रकृति द्वारा प्रदान किए गए हैं, और चूंकि ये अधिकार प्रकृति द्वारा प्रदान किए गए हैं, ऐसे में राज्य इन अधिकारों को छीन भी नहीं सकता है।
ठीक है, तो ये तो था udarvad की कुछ विशेषताएं परंपरागत udarvad की। आइए कुछ और देख लेते हैं। परंपरागत udarvad जो है दोस्तों, ये असीमित और नकारात्मक स्वतंत्रता में विश्वास करते हैं। ये किसमें विश्वास करते हैं? तो परंपरागत udarvad जो है असीमित और नकारात्मक स्वतंत्रता। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि व्यक्ति के ऊपर नकारात्मक स्वतंत्रता का अर्थ होता है ऐसी स्वतंत्रता जिस पर किसी भी प्रकार का प्रतिबंध ना हो। तो ये मानते हैं कि हमारे व्यक्तियों के पास ऐसी स्वतंत्रता होनी चाहिए जिस पर किसी भी प्रकार का प्रतिबंध, किसी भी प्रकार का बंधन या किसी भी प्रकार का रोक टोक नहीं होना चाहिए। इसके अलावा आर्थिक व सामाजिक क्षेत्र में राज्य की न्यूनतम भूमिका का समर्थन करते हैं। तो ये तो बात रही किसकी? परंपरागत udarvad की। आगे हम बात कर लेते हैं आधुनिक udarvad, जिसको हम सकारात्मक udarvad के नाम से भी जानते हैं। आधुनिक udarvad की शुरुआत जो है 18वीं शताब्दी में, चूंकि परंपरागत udarvad विकसित हुआ, उसके बाद में 19वीं शताब्दी के अंतिम दशकों में जो है आधुनिक udarvad का उदय हुआ और इसके जो प्रमुख समर्थक माने जाते हैं J S Mill, T H Green और लास्की माने जाते हैं। ये इन्होंने आधुनिक udarvad या फिर सकारात्मक udarvad को आगे बढ़ाया। आधुनिक udarvad राज्य को आवश्यक बुराई नहीं मानते। हमने देखा था कि जो परंपरागत udarvad है वो क्या करता है, राज्य को एक आवश्यक बुराई मानता है। लेकिन सकारात्मक udarvad या फिर आधुनिक udarvad ये राज्य को एक आवश्यक बुराई नहीं मानते, बल्कि वे राज्य को समाज के सामान्य हितों की पूर्ति के लिए एक आवश्यक संस्था मानते हैं। और इनका मानना है कि राज्य में या समाज में राज्य का जो काम होगा वो समाज में सामान्य लोगों के हितों की पूर्ति का एक माध्यम होना चाहिए, ये लोगों के हितों की पूर्ति का एक जरिया होगा। इसके अलावा आधुनिक उदारवादी राज्य के कार्यों में कटौती नहीं करते, बल्कि राज्यों को सकारात्मक कार्य सौंपते हैं, जिससे समाज में पिछड़े वर्गों को विकसित हो, विकास किया जा सके और एक तरीके से ये कहते हैं कि राज्य जो है एक कल्याणकारी भूमिका निभा सके। तो यहाँ पर हम देखें अगर परंपरागत udarvad को, तो परंपरागत udarvad राज्य को एक आवश्यक बुराई मानता है, वही आधुनिक udarvad आवश्यक बुराई ना मान करके एक आवश्यक संस्था मानता है। दूसरी तरफ आधुनिक जो परंपरागत udarvad है वो क्या करता है, राज्यों के कार्यों में कटौती करता है और उसका मानना है कि राज्यों का जो हस्तक्षेप होना चाहिए वो कम से कम होना चाहिए। लेकिन आधुनिक udarvad वो क्या कहता है कि राज्यों का जो काम है उसमें वृद्धि होना चाहिए और सकारात्मक कार्य उसको सौंपा जाना चाहिए और वो एक कल्याणकारी राज्य की वकालत करते हैं। इसके अलावा इनका मानना है कि व्यक्ति के अधिकार जो हैं, क्योंकि अगर हम बात करें तो परंपरागत udarvad जो था वो क्या कहता था कि जो अधिकार हैं वो प्राकृतिक अधिकार हैं, लेकिन आधुनिक udarvad या फिर सकारात्मक udarvad इनका मानना है कि व्यक्ति के अधिकार प्राकृतिक नहीं है, बल्कि ये समाज द्वारा दिया गया है और राज्य द्वारा इसको मान्यता प्राप्त है।
आधुनिक उदारवादी असीमित स्वतंत्रता की जगह सीमित स्वतंत्रता की वकालत करते हैं, अर्थात व्यक्तियों की स्वतंत्रता पर कुछ विवेकपूर्ण प्रतिबंध भी लगाने का समर्थन करते हैं। जहां हमने देखा था कि परंपरागत उदारवाद जो है वो ऐसे स्वतंत्रता की वकालत करता है जहां पर किसी भी प्रकार की प्रतिबंध जो है स्वतंत्रता के ऊपर नहीं होना चाहिए, लेकिन आधुनिक उदारवाद असीमित स्वतंत्रता की जगह एक सीमित स्वतंत्रता की वकालत करता है। इसके अलावा आर्थिक व सामाजिक क्षेत्र में समाज के सभी वर्गों के विकास के लिए राज्य की व्यापकता पर बल देता है। आधुनिक उदारवाद क्या कहता है कि चूंकि समाज के सभी वर्गों का विकास करना है, इसके लिए समाज में जो पिछड़े वर्ग हैं उनको विकसित करने के लिए क्या करना पड़ेगा, राज्य को एक कल्याणकारी भूमिका निभानी पड़ेगी और पिछड़े वर्गों के लिए, अल्पसंख्यक वर्गों के लिए, उनके हितों की पूर्ति के लिए राज्य को कुछ विशेष काम करने होंगे और उनके लिए कुछ आवश्यक सुविधाएं उपलब्ध करानी होगी। तो इस तरीके से आधुनिक उदारवाद जो है वो राज्य की व्यापकता पर बल देता है और उसके व्यापक स्वरूप पर बल देता है। नेक्स्ट अगर हम बात कर लें समकालीन उदारवाद की, तो समकालीन उदारवाद जो है दोस्तों, इसको हम कह सकते हैं ये परंपरागत उदारवाद से मिलता जुलता नजर आता है। वो किस तरीके से, क्योंकि परंपरा ये जो समकालीन उदारवाद है वो भी परंपरागत उदारवाद की तरह राज्य के कल्याणकारी जो सिद्धांत है, राज्य के जो कल्याणकारी कार्य हैं उसका विरोध करता है। और इनका मानना है कि राज्य का जो काम होना चाहिए ना, ओनली बाहरी आक्रमणों से सुरक्षा होना चाहिए, यानी कि व्यक्तियों की बाहरी आक्रमणों से सुरक्षा की जाए, इतना ही राज्य का काम होना चाहिए, बाकी काम जो है वो बाजार के ऊपर छोड़ देना चाहिए। क्योंकि बाजार जो है एक ऐसी संस्था है जो स्वयं संचालित होती है, डिमांड और सप्लाई के ऊपर जो है ये काम करती है और इसी के आधार पर ये खुद को संचालित कर सकती है, इसीलिए इसके अंदर राज्य का हस्तक्षेप जरूरी नहीं है। तो देखते हैं हम आज समकालीन उदारवाद में कि और क्या-क्या विशेषताएं हैं और इसकी क्या-क्या महत्वपूर्ण बातें हैं। तो समकालीन उदारवाद जो है दोस्तों, इसको हम स्वेच्छातंत्रवाद भी कह सकते हैं। यह सिद्धांत कल्याणकारी राज्य का विरोध करता है और मुक्त बाजार अर्थव्यवस्था का समर्थन करता है, साथ ही राज्य के न्यूनतम हस्तक्षेप का भी समर्थन करता करता है। इसके जो प्रमुख समर्थक माने जाते हैं Isaiah Berlin, Milton Friedman, Hayek और रॉबर्ट नोजिक माने जाते हैं। इजाया बर्लिन जो है, इनका मानना है कि चूंकि जो है राज्य जो है एक ऐसी संस्था जो है, एक ऐसी संस्था के रूप में काम करना चाहिए उसको कि वो केवल बाजार को मुक्त छोड़ दे और बाजार जो है अपने डिमांड और सप्लाई के आधार पर खुद को संचालित कर लेगा। तो राज्य को जो है हस्तक्षेप इसमें कम से कम करना चाहिए। वो राज्य के कल्याणकारी जो भूमिका है उसके ऊपर प्रश्न उठाते हैं और वो ये कहते हैं कि यदि कोई व्यक्ति जो है आज़ाद पंछी की तरह अगर उड़ना चाहता है या फिर बेल मछली की तरह वो तैरना चाहता है, और अगर वो ऐसा करने में असमर्थ हो रहा है ना, तो इसमें राज्य कुछ नहीं कर सकता, ये व्यक्ति की असमर्थता है। इसका मतलब, इसका मतलब ये हुआ कि अगर कोई व्यक्ति किसी भी चीज़ की प्राप्ति करना चाहता है और अगर वो प्राप्त नहीं कर पा रहा है ना, तो इसमें राज्य को की कोई गलती नहीं है या फिर राज्य का इसमें कोई अन्य भूमिका नहीं होना चाहिए कि चलो जी राज्य को कहते हैं कि चलो उस व्यक्ति को जो है ये चीज़ वो पाना चाहता है वो नहीं पा रहा पा रहा है तो हम उसको वो ला के दे देते हैं, ऐसा नहीं होना चाहिए। तो ये यही कहते हैं कि अगर कोई व्यक्ति पंछी की तरह आकाश में उड़ना चाहता है और अगर वो नहीं उड़ पा रहा है तो राज्य उसका कोई पंख नहीं लगा देगा कि वो आके उससे उड़ने लग जाए। तो इजाया बर्लिन की देख लेते हैं हम इस, इनके कोटेशंस को। इन्होंने अपनी पुस्तक कॉन्सेप्ट ऑफ लिबर्टी और शॉर्ट ऑफ लिबर्टी में यह तर्क देते हैं कि राज्य के वन व्यक्ति की नकारात्मक राज्य केवल जो है व्यक्ति की नकारात्मक स्वतंत्रता की रक्षा कर सकता है, सकारात्मक स्वतंत्रता की रक्षा करना राज्य के कार्य क्षेत्र में नहीं आता है। यदि कोई व्यक्ति आज़ाद पंछी की तरह आकाश में उड़ नहीं सकता या फिर वेल मछली की तरह तैर नहीं सकता तो यह व्यक्ति की कमी है, इसमें राज्य कुछ नहीं कर सकता है। इसी वजह से जो वो राज्य को न्यूनतम हस्तक्षेप और राज्य के कल्याणकारी जो भूमिका है उसके ऊपर ये प्रश्न उठाते हैं। वहीं हेयक, इन्होंने भी अपनी पुस्तक कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ लिबर्टी में लिखते हैं कि मनुष्य को स्वतंत्रता तब प्राप्त होती है जब वह किसी दूसरे की मनमानी इच्छा के द्वारा विवश या बाध्य ना हो। इन्होंने माना कि हेयक का मानना है कि राज्य का जो काम होना चाहिए वो प्रतिस्पर्धा को बढ़ावा देना होना चाहिए और प्रत्येक व्यक्ति को उसकी योग्यता, अपनी योग्यता के अनुसार कार्य करने के लिए छोड़ देना चाहिए। जो व्यक्ति योग्य होगा, जो व्यक्ति प्रतिस्पर्धा में भाग लेगा और जो व्यक्ति उस प्रतिस्पर्धा में टिका रहेगा वो जीवित रहेगा और जो व्यक्ति प्रतिस्पर्धा में टिक नहीं पाएगा वो व्यवस्था से बाहर हो जाएगा। तो वो जो व्यक्ति व्यवस्था से बाहर होगा वो कहते हैं कि इन व्यक्तियों के लिए कुछ करने की आवश्यकता अलग से नहीं है। तो इसलिए ये राज्य के जो कल्याणकारी स्वरूप है उसके ऊपर प्रश्न चिन्ह उठाते हैं। साथ ही साथ में रॉबर्ट नॉजिक ने अपनी पुस्तक जो है अनार्की स्टेट एंड यूटोपिया में नकारात्मक स्वतंत्रता का समर्थन करते हुए राज्य के न्यूनतम कार्य क्षेत्र की वकालत की है और इनका मानना है कि राज्य का जो कार्य होना चाहिए वो कम से कम होना चाहिए, राज्य का काम एक खुली प्रतिस्पर्धा को बढ़ावा देना होना चाहिए, राज्य का काम आर्थिक मामलों में कम से कम हस्तक्षेप करना चाहिए। तो इस तरीके से हम देखते हैं कि समकालीन जो udarvad है वो कुछ हद तक परंपरागत udarvad की तरह ही नजर आता है। वहीं अब हम बात करते हैं जॉन लॉक के बारे में कि जॉन लॉक को udarvad की आत्मा क्यों कहा जाता है। तो इनको udarvad की आत्मा इसलिए कहा जाता है दोस्तों क्योंकि इन्होंने व्यक्ति की स्वतंत्रता के लिए ना बहुत सारे प्रावधान किए। इन्होंने तो सबसे पहले व्यक्ति की स्वतंत्रता को सर्वोच्च स्थान दिया। इन्होंने ये कहा कि शासन को व्यक्ति की स्वतंत्रता की प्राप्ति का एक महत्वपूर्ण साधन मानना चाहिए और शासन पर अंकुश लगाने के लिए कुछ मर्यादा भी निर्धारित की जानी चाहिए ताकि शासित वर्ग जो शक्ति है उनके पास उसका उपयोग मानवीय स्वतंत्रता के विरुद्ध ना कर सके। इन्होंने जो है शासन को व्यक्ति की स्वतंत्रता को सुरक्षित रखने का एक माध्यम बताया, एक साधन बताया और इन्होंने ये कहा कि अगर राज्य अपनी शक्तियों का दुरुपयोग करता है तो हमें उसका भी विरोध करना चाहिए। इन्होंने प्राकृतिक अधिकारों पर बल दिया जो राज्य द्वारा नहीं छीना जा सकता है। इनका मानना था कि चूंकि प्राकृतिक अधिकार जो हैं हमें प्राकृतिक रूप से स्वतः ही मिल गए हैं, इसी वजह से प्राकृतिक अधिकार कौन कौन से हैं? जीवन, स्वतंत्रता और संपत्ति का अधिकार। तो ये जो प्राकृतिक अधिकार है, चूंकि हमें प्रकृति ने प्रदान किया है, राज्य द्वारा प्रदान नहीं किया गया है, तो ऐसे में राज्य इसे छीन भी नहीं सकता है। साथ ही साथ में इन्होंने धार्मिक सहिष्णुता का भी सिद्धांत दिया और इन, इन्होंने माना कि व्यक्ति को अपनी इच्छा अनुसार किसी भी धर्म को अपनाने और किसी भी धर्म को मानने की आज़ादी होनी चाहिए। तो चूंकि दोस्तों इन्होंने व्यक्ति की स्वतंत्रता के ऊपर अधिक बल दिया, इसी वजह से इनको जो है क्या कहा जाता है, udarvad का जनक या udarvad की आत्मा कहा जाता है। इन्होंने कुशासन के विरुद्ध विद्रोह का अधिकार भी प्रदान किया। लॉक व्यक्तियों की स्वतंत्रता के प्रति इतना जागरूक थे कि इन्होंने व्यक्तियों को प्रशासन के विरुद्ध विद्रोह करने का स्पष्ट अधिकार भी प्रदान किया। और इन्होंने माना कि अगर कोई भी शासन या कोई भी राज्य अगर अपनी शक्तियों का दुरुपयोग कर रहा है और वो शासन व्यवस्था को बनाए रखने के अलावा व्यक्ति के जीवन में ज़्यादा हस्तक्षेप कर रहा है, उनकी स्वतंत्रता में हस्तक्षेप कर रहा है, तो ऐसे में उसका विरोध भी किया जाना चाहिए। तो इन्होंने जो है चूंकि व्यक्तियों की स्वतंत्रता के ऊपर अधिक बल दिया, इसी वजह से udarvad इनको जो है udarvad का जनक या फिर udarvad का की आत्मा इनको कहा जाता है। तो दोस्तों ये हमने आज देखा udarvad के बारे में। नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे मार्क्सवाद के बारे में।